आज एक शुप दिन पे एक करोड़ पचास लाग का काम चालू आ है। आज टिप्पु जैन्ती भी है। और ये हमारे शेरे मैसूर का जो जनम दिने उसके जनम दिन पे पूरे हमारे नौर्थ में इतने काम चालू हो रहे हैं। वो बड़ी बात है और वो सबसे अच्छे वात है। हबी हमारे एक्स डेप्णी मेर साची जली साब बोल रहे थे कि एक एम के तरफ से इसमत हो गला है। बेशब एका डिबी की तरफ से भी हो गला है। और हमारे नौजवान कॉर्प्रेटर जो अलीम पतेल जी भी है। कि सिर्फ इचके आडीवी से सब कुछ हो रहा है आपका रोज के जो मसले हैं वो उनके तुरू ही साल हो रहे हां थोड़ा बहुत उनको भी लड़ना पड़ता है कमिशनलर से लड़ना पड़ता है MLA से लगना पड़ता है, मंत्री से लगना पड़ता है, डिस्टिक पिंचार से लगना पड़ता है, क्योंकि इतने सारे प्राब्लम से और प्राब्लम के लिए सलूशन डूड़ना कुछ आसान बात नहीं है सब लोग प्राब्लम पूलते हैं पर एक लीडर वो होता है जिसके प्राब्लम का सलूशन निकाले हल निकाल के लोगों तक पहुंचा है तो इसलिए आपके बीच में आज दो नाउजवान लीडर है एक तो हमारे आपके कॉर्परेटर है अलीम भाई और दूसरा हमारे फराज भाई भी है सिर्फ अलीम को अलीम को मस्बूत करेंगे तो अकल फराज मस्बूत होगा फराज को आप मस्बूत करेंगे तो खल करगे साब मस्बूत हो जाएंगे प्रगे साभ को मजबूत करेंगे तो कानग्रेश मजबूत होगा प्रगेशाय सटोड़ेंगे तो देस मजबूत रहेगा तो इसलिए ये क्यों बोल रहा हूँ? कि ये लिंक है, ये चैन लिंक है एक पी कडि़ तो देश का हालति पुंट ठोचинов का ने पना जाएगा आज शेर हिंदुस्तान युम्य पैदाइश की इस मोके पर नॉर्थ मस्टेंसी में सब्सक्राइश किया रहा है साती साथ इसमें हमारा वार्ड नमर्टी जिसके यहां पर मैंफोद अलिम पटेल रिप्रेजेंटेटेट हूं अज प्रैंक खरकी जी और कनिस फातिमा सहाब और एक्स मेर प्रेजेंट ट्रिप्टे मेर अलियाशी रिंद अफूरा करपुश्य डिपर्टमेंट और वार्ड नमबर 20, 21, 37, 38 पूरा जिनानाबाद की आवाम इन लोगां का तमाम लोगां मुझे शुक्रियादा करता हूं जो आज एक अच्छे शुब दिन पर शुब मौके पर इस कामों पर जो है ना इफ्तेजा के अमल में लाएं इफ्तेजा की हैं अमल में लाएं वार्ड नमबर 20 में एक टोडश अपनला की लागत से एच्छे डीवी का जो काम आज इसे दा किया हैं ये इदगा लेवट और शाजिलानी लेवट हर रोड पर जो आना सिक्सी रोड नजर रहेंगे दो अधर वनीश से पहले हैं इंशा आला ताला अला जिर्व पचास जि में जिसे कॉंटेक्टर हैं आपर मौजूद हैं इंशा आला का महूल में आएगा माशा आला वाट नमबर 29 की कारकर देगी 20 से कारकर देगी कदिर चौक से लेकर मजीद अगब साबिरीन और उसके बाद फिर मिजबा नगर मजीद शम्स मजीद तज तयबा यानि ये चारो करते हैं और हम अल्ला से दुआ करते हैं कि अल्ला इसकार पर देगी 20 में ऐसे इत्तिहाद रहके और आने वाले दिनों में इनका साथ दे